नमस्कार, आप देख रहे हैं deswanews और मैं हूं आपके साथ कुमार कौशिक। nitish kumar का साथ उनके एम एल सी ranvir nandan ने छोड़ दिया। अब बेचैनी बढ़ी हुई है, सियासत भी तेज है, तमाम तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। बीजेपी के तरफ से बयानबाजी शुरू हो गया है कि अब जेडीयू तुरंत टूटने वाली है और सरकार भी गिरने वाली है। CM nitish kumar को भी बेचैन देखा जा रहा है जब से एमएलसी ranvir nandan ने उनको छोड़ दिया है, उनसे अलग हो गए ranvir nandan, जेडीयू को उन्होंने छोड़ दिया। ये खबर जैसे आई, सियासत तेज हो गया। अब लोगों ने कहना शुरू कर दिया है कि नहीं, बेचैनी पहले से बढ़ी हुई है CM nitish kumar की। आप देख रहे हैं कुछ एक हफ्तों से CM nitish kumar अलग अलग हरकत करते हुए भी दिख रहे हैं। कभी अशोक चौधरी जो कि उनके बहुत प्रिय माने जाते हैं, खासम खास माने जाते हैं, उनको गर्दन आते दिखते हैं, गर्दन पकड़ करके धक्का देते दिखते हैं, तो कभी उनके सीने से लग करके प्यार जताते दिखते हैं, कभी बीमार हो जाते हैं। और अब ranvir nandan का उनके दल को छोड़ देना ये बहुत बड़ा सवाल खड़ा हो गया है और इस पर अब सियासत तेज है कि क्या जेडीयू टूट जाएगी, सरकार गिर जाएगी, क्या nitish kumar इसी बात को लेकर के बेचैन है और अलग अलग टाइप का हरकत कर रहे हैं। वैसे CM nitish kumar को रणनीति का बहुत बड़ा मार्तंड माना जाता है, महागुरु माना जाता है, चाणक्य माना जाता है। कहा जाता है कि nitish kumar का दाहिना हाथ जो हरकत करेगा, बाएं हाथ को भी खबर नहीं होती है। nitish kumar कब क्या कर जाए किसी को पता नहीं होता है। लेकिन अभी nitish kumar की स्थिति लोगों के द्वारा, राजनीतिक जानकारों के द्वारा, राजनीति के जो महागुरु हैं उन लोगों के द्वारा कहा जा रहा है कि nitish kumar की बेचैनी बता रही है कि nitish kumar ठीक नहीं है, nitish kumar का हरकत बता रहा है कि nitish kumar अभी बेचैन है, nitish kumar सहज नहीं है, असहज हैं, क्योंकि ranvir nandan का इस तरीके से जे जेडीयू को छोड़ देना, nitish kumar का अशोक चौधरी को धक्का देना, फिर सीने से लग करके ये बताना कि ये तो मेरे बहुत प्रिय हैं जी। तो देखने वाली बात होगी कि CM nitish kumar असहज है, CM nitish kumar के साथ आगे क्या होने वाला है, क्या जेडीयू टूटेगी, सरकार गिरेगी। कयास तो तमाम तरह के लगाए जा रहे हैं और सियासी गलियारे में कयास तो लगाए ही जाते हैं। कहा जाता है कि राजनीति संभावनाओं का खेल है, संभावनाओं का विषय वस्तु है। तो चलिए संभावनाओं के साथ जुड़े रहें और इंतजार करें कि आगे क्या कुछ होने वाला है। तो देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए deswanews के साथ। धन्यवाद।
सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।